हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल Rohini classes में। तो आज हम पढ़ेंगे विकलांग बालकों के बारे में कि विकलांग बालक क्या होते हैं, उनकी समस्याएँ क्या होती हैं और उनके लिए शैक्षिक व्यवस्था कैसे की जाती हैं। तो देखिए, विशिष्ट बालकों जो कि एक्सेप्शनल चिल्ड्रन की श्रेणी में एक मुख्य वर्ग है अपंग बालकों का, या फिर ये कह सकते हैं कि असमर्थ बालकों या फिर विकलांग बालक भी नहीं कह कहा जाता है। तो ये जो दिव्यांग बालक होते हैं, दिव्यांग जो है ये मोदी जी द्वारा लाया गया है। पहले इन्हें विकलांग कहा जाता था, अब जो है जब से मोदी गवर्नमेंट आई है तो इसका नाम जो है वो दिव्यांग पड़ गया, मतलब दिव्य अंग। तो देखिए, दिव्य बालकों से हमारा अभिप्राय ये है उन बालकों से कि जो साधारण या फिर सामान्य बालकों से मानसिक हो या फिर शारीरिक हो या फिर संवेगात्मक दृष्टि से जो है थोड़े दोषपूर्ण होते हैं। अर्थात क्या हुआ कि वे बालक जिसमें सामान्य बालकों की तुलना में कोई शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक या सामाजिक कमी अथवा दोष हो और जिसके कारण इनकी उपलब्धियाँ जो होती हैं वो अधूरी रह जाती हैं, तो इन्हें जो है कहा जाता है विकलांग बालक। तो देखिए, कुछ मनोवैज्ञानिकों ने भी इनकी परिभाषा दी है, तो आइए चलिए देखते हैं। तो देखिए, क्रो एंड क्रो के अनुसार ऐसे बालक जिनमें ऐसा शारीरिक दोष होता है जो किसी भी रूप में उसे साधारण क्रियाओं में भाग लेने से रोकता है या फिर उसे सीमित रखता है, ऐसे बालक को हम विकलांग बालक कह सकते हैं। तो क्रे क्रो एवं क्रो ने ये कहा कि ऐसा शारीरिक दोष होता है जो साधारण क्रिया, मतलब जो साधारण क्रियाएँ होती हैं उन्हें करने से जो चीज़ें रोकती हैं वही क्या होते हैं, वही लोग विकलांग बालक होते हैं। नेक्स्ट है एडलर के अनुसार। तो देखिए, एक बालक जो शारीरिक दोषों से ग्रस्त है उसमें हीनता की भावना उत्पन्न हो जाती है और इस प्रकार की भावना से बालक को थोड़ी संतुष्टि और प्रसन्नता मिलती है कि वह जो है क्षतिपूर्ति, प्रतिष्ठा, श्रेष्ठता या प्रसिद्धि प्राप्त करके करना चाहता है और इन सबसे उसको जो है संतुष्टि प्राप्त होती है और जो उसके शारीरिक दोषों का कारण है। तो देखिए, विकलांग बालकों को निम्न वर्गों में बांटा गया है। तो ये देखिए, पहला है शारीरिक रूप से विकलांग, दूसरा है मानसिक रूप से विकलांग और तीसरा है संवेगात्मक रूप से विकलांग। तो ये देखिए, जो शारीरिक रूप से विकलांग बालक होते हैं इनमें कोई शारीरिक त्रुटि होती है। ये त्रुटि उनके कामकाज में किसी न किसी प्रकार से बाधा डालती है और ये त्रुटि अधिक भी हो सकती है और कम भी हो सकती है। तो शारीरिक रूप से विकलांग बालक भी कई प्रकार के होते हैं। जैसे देखिए क्या हुए, अपंग बालक हो गए, संपूर्ण एवं अर्ध अंधे, पूर्ण एवं जो है अपूर्ण बहरे, निर्बल बालक हो गए, है ना। अब बात करते हैं मानसिक रूप से विकलांग बालकों के बारे में। तो देखिए, इस प्रकार के बालकों में जो है देखिए मूर्ख बालक भी आ जाते हैं, निम्न बुद्धि वाले बालक आ जाते हैं और इनकी हम जो है वर्गीकरण किस प्रकार करते हैं, आईक्यू लेवल जांच करके। तो देखिए, इनका जो है मानसिक रूप से जो विकलांग बालक होते हैं तो अन्य बच्चों की तुलना में बाद में बैठना या फिर घुटनों के बल चलना या फिर पैरों के बल चलना या बोलना सीख पाते हैं। तो मानसिक विकलांगता वाले वयस्कों और बच्चों दोनों में निम्नलिखित विशेषताएँ पाई जाती हैं। तो निम्नलिखित मतलब मैं आपको बताती हूँ। पहली विशेषता यह है कि ये मौखिक भाषा का विकास में क्या होती है, देरी होती है। मतलब ये बच्चे जो होते हैं बहुत देर में बोलना शुरुआत करते हैं। नेक्स्ट है कि इनकी स्मृति कौशल में न्यूनता होती है। और नेक्स्ट है सामाजिक नियमों के सीखने में कठिनाई होती है, समस्या को हल करने में कठिनाई होती है, है ना। और स्वयं सहायता या खुद अपनी देखभाल करने की क्षमता इनमें विकसित नहीं हो पाती। नेक्स्ट बात करेंगे संवेगात्मक रूप से विकलांग बालक। तो इस श्रेणी में जो है बाल अपराधी या फिर कदाचारी, जिन्हें डेलिक्वेंट्स कहा जाता है, इन बालकों की गिनती होती है। अर्थात क्या हुआ कि वे बालक जो संवेगात्मक और सामाजिक रूप से कुसमायोजित होते हैं, मतलब क्या कि वो समाज के साथ अपना समायोजन नहीं बैठा पाते हैं या फिर अपने संवेगों के साथ समायोजन नहीं बैठा पाते हैं, तो वे होते हैं संवेगात्मक रूप से विकलांग बालक। तो देखिए अब बात करेंगे कि विकलांग बालकों की समस्याएँ क्या-क्या होती हैं। तो देखिए बालक अपंग हो या अंधा हो या आधे अंधे हो या पूर्ण बहरे हो या फिर अपूर्ण बहरे हो या फिर वह मानसिक रूप से अपंग हो या विकलांग हो, तो ऐसे बालकों में जो है विभिन्न प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और ऐसे बालक जो है इन समस्याओं की ओर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होती है। तो शारीरिक दोषों के कारण जो है बालक को हर क्षेत्र में समायोजन संबंधी कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और ऐसे अपंग बालकों में सम-, संवेगात्मक परिपक्वता जो कि इमोशनल मैच्योरिटी नहीं आ पाती है और इन बालकों में हीन भावनाएँ उत्पन्न होती हैं और ये जो है अधिकतर क्रियाओं में भाग नहीं लेते हैं और ये अपनी इच्छाओं को दबाते रहते हैं। मन ही मन जो है इनकी इच्छाएँ जो होती हैं घर कर जाती हैं, लेकिन ये अपनी इच्छाएँ जो है वो कभी प्रकट नहीं करते। तो इस प्रकार जो है क्या हुआ कि विचारों के परिणाम में इनका जो है संवेगात्मक संतुलन स्थिर नहीं रहता और लेकिन कई बार ऐसे बालक मानसिक रूप से तेज होते हैं। तो मानसिक रूप से तेज होने के कारण वे स्वयं को अन्य बालकों में समायोजित नहीं कर पाते। अतः क्या होता है कि विकलांग या अपंग बालकों में समायोजन संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अब देखिए कि शारीरिक दोष वाले बालकों को क्या परेशानियाँ होती हैं। तो देखिए शारीरिक दोष से जो अपंग बालक होते हैं उन्हें बैठने की समस्या का सामना करना पड़ता है, है ना। तो ऐसे बालकों को कक्षा में बैठाने के लिए विशेष प्रकार की कुर्सी मेज़ का उपलब्ध जो है व्यवस्था करनी चाहिए, ताकि कक्षा में कार्य करते समय उन्हें किसी प्रकार की कोई असुविधा न हो। नेक्स्ट बात करेंगे मानसिक रूप से अपंग बालक के लिए क्या होता है कि मानसिक रूप से जो अपंग बालक होते हैं तो उन्हें जो है समायोजन संबंधी जो है सामना करना पड़ता है। समायोजन, तो समायोजन संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। जैसे क्या हुआ, परिवार में समायोजन संबंधी समस्या, स्कूल में समायोजन की समस्या, समाज में समायोजन की समस्या। तो ये जो मानसिक रूप से अपंग बालक होते हैं तो स्वयं को घर, स्कूल और समायोज, समाज में जो है वो कुसमायोजित महसूस करते हैं। मतलब क्या कि उनका जो है एडजस्टमेंट, चाहे चाहे घर में हो, चाहे स्कूल में हो, चाहे समा, समाज में हो, उनका एडजस्टमेंट नहीं हो पाते और वे जो है अपनी असफलताओं से निराश रहते हैं। मतलब क्या है, फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं। तो दूसरे लोगों की निगाहों में वे निम्न स्तर का बनकर रह जाते हैं और स्कूल की किसी भी गतिविधियों में वे रुचि नहीं लेते और समाज विकास में भी वे पिछड़ जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे अंधे और अर्ध अंधे बालकों के बारे में। तो देखिए, जो अंधे होते हैं या फिर अर्ध अंधे बच्चों को भी बैठने की समस्या का सामना करना पड़ता है। ये होता है कि उन्हें श्यामपट्ट जो है इतनी दूरी पर बिठाया जाना चाहिए कि श्यामपट्ट पर लिखे शब्द उन्हें स्पष्ट रूप से दिखाई दें। तो पूर्ण और अपूर्ण बहरों को सुनने की समस्या का सामना करना पड़ता है। तो कम सुनने वाले बच्चों को सामान्य बच्चों के साथ ही रखा जाना चाहिए। क्यों रखा जाना चाहिए? ताकि वे अन्य बच्चों से होठों की हलचल का अनुकरण करके कुछ सीख सकें। और ऐसे बच्चे प्रायः क्या होते हैं, एग्रेसिव प्रवृत्ति के, मतलब उत्तेजित गुस्सैल प्रवृत्ति के होते हैं। मतलब क्या कि ऐसे बच्चों के साथ विशेष प्रकार का व्यवहार जो होता है आवश्यक होता है। और जिन बच्चों को बोलने में दोष हो तो उन्हें जो है विशेष प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए। शब्दों को बार बार बुलवाना चाहिए। दोषपूर्ण वाणी वाले बच्चों को हीन भावना की समस्या का सामना करना पड़ता है। अतः क्या होता है, उनके साथ सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करना चाहिए। तो देखिए, अब बात करेंगे विकलांग बालकों की शैक्षिक व्यवस्था कैसे कैसे करनी चाहिए। तो इस सीरीज़ में सबसे पहले बात करेंगे अपंग बालकों की शिक्षा। तो देखिए, अपंग बालकों की शिक्षा इसलिए ज़रूरी है कि शारीरिक दोष होने के कारण अपने शरीर के विभिन्न अंगों को सामान्य प्रयोग नहीं कर पाते और यही दोष उनके कार्य में बाधा डालती है। तो इस प्रकार के दोष जो है वो बालकों में हड्डियों, ग्रंथियों का जो है दोष उत्पन्न होता है। ये दुर्घटना या बीमारी के कारण भी उत्पन्न हो जाते हैं। तो अपंग बालकों की बुद्धि लब्धि जो है कम या अधिक भी हो सकती है। तो ऐसे बालकों की शिक्षा के लिए जो है निम्नलिखित चीज़ें करनी चाहिए। तो देखिए, पहली है, तो देखिए जो अपंग बालक होते हैं उनके मानसिक विकास के अवसर देना चाहिए। जैसे क्या होता है कि उन्हें साथ ही शिक्षा ग्रहण करने के लिए मानसिक विकास के अवसर देना चाहिए और मानसिक स्तर जो है वो सामान्य बालकों जैसा होना चाहिए उनका। नेक्स्ट है कि जो है उनके शारीरिक दोष के अनुसार ही उन्हें बैठने के लिए कुर्सी, मेज़ की व्यवस्था होनी चाहिए। नेक्स्ट है कि उनके जो है दृष्टिकोण की मतलब जो हम कुछ नहीं कर पाएँगे, हमारे अंदर शक्ति नहीं है, हमारे अंदर क्षमता नहीं है, तो उनका जो ये दृष्टिकोण है इसको बदलने की कोशिश हर शिक्षक को करना चाहिए।
नेक्स्ट है कि विकलांग बच्चों को जो है विकलांगों मतलब जो कि डॉक्टरों के पास जो है भेजना चाहिए और जो आर्टिफिशियल लिम्स या फिर हाथ और पैर आजकल आर्टिफिशियल आते हैं तो इनकी व्यवस्था की जानी चाहिए तो कृत्रिम अंगों की व्यवस्था की जानी चाहिए। नेक्स्ट है कि संवेगात्मक समायोजन तो विकलांग बालकों को संवेगात्मक समायोजन करना बहुत आवश्यक है। इस, इस इनके मन में हीन भावना को दूर करने की शिक्षा का जो है केंद्रीय उद्देश्य होना चाहिए कि जो हीन भावना से ग्रसित है तो उन्हें उस हीन भावना से बाहर निकालना। नेक्स्ट है संपूर्ण एवं अर्ध अंधों की शिक्षा। तो देखिए संपूर्ण से जो अंधे और या फिर आधे अंधे बालकों की शिक्षा के लिए अध्यापक को निम्न प्रकार कार्य करना चाहिए। तो देखिए इनका अंधापन जो है किसी ऐनक द्वारा ठीक हो सके तो ऐनकों का प्रबंध करना चाहिए। नेक्स्ट है कि जो बिल्कुल अंधे बालक होते हैं तो उनके शिक्षण के लिए जो है उनके अनुसार तो जो शिक्षण पद्धति उनके अनुसार नहीं चल सकती और ना ही जो है सामान्य बालकों के साथ ये उसी प्रकार सीख पाएँगे। तो इन्हें जो है अंध विद्यालयों में भेज देना चाहिए और वहाँ पर ऐसे बालकों की शिक्षा के लिए विशेष विधियों का प्रयोग करना चाहिए। नेक्स्ट है कि मोटे टाइप की पुस्तकों का प्रयोग होना चाहिए, जिसमें मोटा मोटा टाइप लिखा हो, ठीक है? मतलब कि मोटे मोटे अक्षर लिखे हो ताकि उन्हें ईजिली समझ में आ जाए। नेक्स्ट है कि उनकी लिखाई पढ़ाई की आदतों में सुधार किया जाना चाहिए और कक्षा ऐसी होनी चाहिए जिसमें हवा और रोशनी का जो है उचित प्रबंध हो और क्या हो कि श्याम पट पर उचित लेखन होना चाहिए। तो देखिए श्याम पर पर जो शिक्षक को चाहिए कि थोड़ा बड़ा लिखे और स्पष्ट लिखे ताकि जो है इन्हें दिखाई दे। और इन जो अंधे और पूर्ण अंधे बालकों को जो है पुस्तकीय ज्ञान की अपेक्षा हस्तकारी में प्रशिक्षण ज़्यादा दिया जाना चाहिए ताकि वे अपनी आजीविका चला सके। नेक्स्ट है पूर्ण बहरे एवं अपूर्ण बहरे की शिक्षा। तो देखिए बिल्कुल बहरे बच्चे वे होते हैं जिन्हें बिल्कुल भी सुनाई नहीं देता। ये या तो जन्म से बहरे होते हैं या फिर किसी रोग के कारण बहरे हो जाते हैं। तो कई बच्चे जो है सुनते तो हैं लेकिन थोड़ा कम सुनते हैं और ऐसे बालक भी सामान्य बालकों की तरह नहीं सीख पाते। तो इनकी शिक्षा जो है निम्न प्रकार से की जानी चाहिए। तो देखिए बहरे बच्चों के लिए विशेष प्रकार के स्कूलों की व्यवस्था होनी चाहिए और इन स्कूलों में विशेष टीचिंग मेथड और ट्रेनिंग जो है दिया जाता है, ठीक है। और कई शहरों में ऐसे स्कूल की व्यवस्था भी है। मैं आपको बता दूँ कि गुड़गांव गुड़गांव हुआ, रोहतक और दिल्ली। गुड़गांव, रोहतक और दिल्ली में जो है ऐसे स्कूल बनाए गए हैं और ऐसे बालकों के माता पिता का भी शिक्षण भी आवश्यक है। तो ऐसा स्कूल जो है अमेरिका के लॉस एंजल्स में जॉन ट्रेसी के निदानशाला में जो है और जो डाक द्वारा ऐसे प्रशिक्षण दिए जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे ऐसे बच्चों के लिए समायोजन का प्रबंधन होना चाहिए। तो देखिए, ऐसे बालक जो है अध्यापकों में अच्छे संबंध स्थापित हो सके, ताकि क्यों? ताकि जो है उनके समायोजन के लिए अध्यापक व्यक्तिगत ध्यान दे सके। नेक्स्ट है कि शिक्षक छात्र का उचित संबंध होना चाहिए। ऐसा संबंध नहीं होना चाहिए कि वो जो है हीन भावना से ग्रसित हो जाए। नेक्स्ट है कि कम बहरे बालकों के लिए अलग स्कूलों की व्यवस्था नहीं होनी चाहिए। तो क्या होता है, क्योंकि ऐसे बालक जो है अध्यापकों के होठों से बहुत कुछ जान सकते हैं और जो है सीख सकते हैं, तो इसलिए वे सामान्य बालकों के साथ पढ़ाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे हकलाने वाले या दोषपूर्ण वाणी वाले बालकों की शिक्षा। तो देखिए, दोषपूर्ण वाणी में हकलाना, तुतलाना, बहुत धीरे बोलना, बहुत छोटी आवाज़ में बोलना या फिर बिल्कुल ही ना बोलना, ये सब दोष शामिल है। तो अस्पष्ट बोलना भी वाणी दोष है जो है है ना। और इन दोषों के कारण बालकों में हीन भावना, आत्मविश्वास की कमी, संवेगात्मक अस्थिरता, ये सब उत्पन्न होना स्वाभाविक है, लाजमी है। क्योंकि क्या होता है कि वो जो है तुतलाते हैं या फिर धीरे बोलते हैं या फिर उनकी मोटी आवाज़ होती है, तो वो सोचते हैं कि हम नॉर्मल बालकों की तरह नहीं हैं, तो वो जो है हीन भावना से ग्रसित हो जाते हैं। तो क्या होना चाहिए कि ऐसे बालकों के लिए विशेष शिक्षा का प्रबंध होना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, विभिन्न कदम उठाए जाते हैं, इनके साथ जो होता है सहानुभूतिपूर्वक व्यवहार होना चाहिए। नेक्स्ट है कि इनकी गलत आदतों पर नियंत्रण रखना चाहिए। और मैं अपने अनुसार बताऊँ कि इनको जो है सर्जिकल ऑपरेशन के द्वारा इनके दोष जो है वो इलाज करवाना चाहिए। और ये जो है विशेष शब्दों का उच्चारण बार बार करवाने से जो है उच्चारण जो है सही होने लग जाता है। नेक्स्ट है कि बोलने का जो है उचित प्रशिक्षण देना चाहिए। और बालकों को जो है जो बोलने और सुनने का गहरा संबंध होता है, अतः ऐसे बालकों को श्रवण सामग्री मतलब हियरिंग एड्स द्वारा सुनने योग्य बनाकर उनकी वाणी में सुधार किया जा सकता है। नेक्स्ट है निर्बल बालकों की शिक्षा। तो देखिए, जो ऐसे बालक जो होते हैं जो कोई रोग या फिर कोई शारीरिक दोष तो नहीं होता, लेकिन ये स्वास्थ्य इतना सुदृढ़ नहीं होता है और स्वास्थ्य जो है इनका विशेष ध्यान रखना पड़ता है। तो इस निर्बलता के कारण दोषपूर्ण जो है पालन पोषण हो सकता है, असंतुलित भोजन हो सकता है, तो छूत रोगों का आक्रमण भी हो सकता है, है ना। तो ऐसे बालकों की शिक्षा के लिए क्या होना चाहिए, डॉक्टरी परीक्षण और मनोवैज्ञानिक ढंग से जो है शिक्षण विधियों की व्यवस्था होनी चाहिए और संतुलित भोजन मिलना चाहिए इन्हें, तब जो है इनकी शैक्षिक व्यवस्था अच्छे से हो सकती है। नेक्स्ट बात करेंगे मानसिक रूप से पिछड़े बालकों की शिक्षा। तो देखिए, मानसिक रूप से विकलांग बालकों की शिक्षा जो है निम्न प्रकार से कर सकते हैं। अध्यापक द्वारा जो है विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए इन बच्चों पे। और क्या होना चाहिए कि मानसिक रूप से पिछड़े बालकों के माता-पिता को शिक्षित करना चाहिए और ऐसे बालकों के लिए विशेष स्कूल या फिर अस्पताल होने चाहिए।
और और क्या हो सकता है कि इन बालकों के शिक्षण के लिए विशेष शिक्षण विधियाँ का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि शिक्षण विधियाँ जो है इन बालकों के लिए, जो सामान्य शिक्षण विधियाँ होती हैं इन बालकों के लिए अहितकर होती है। क्यों? क्योंकि वो जो है सामान्य बालकों को, एवरेज बालकों को हित में रख के पढ़ाया जाता है ना, और ये तो मानसिक रूप से थोड़े पिछड़े होते हैं, तो इनके लिए जो है थोड़े टीचिंग मेथड अलग होने चाहिए। नेक्स्ट होता है कि इन बच्चों के लिए पाठ्यक्रम विशेष प्रकार का होना चाहिए और इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा हस्तकला का प्रशिक्षण करवाना चाहिए और इन्हें जो है इनके लिए विशेष स्कूल खोले जाने चाहिए। नेक्स्ट है संवेगात्मक और सामाजिक रूप से विकलांग बालकों की शिक्षा। तो देखिए ये जो संवेगात्मक बालक या फिर समाज के साथ समायोजन नहीं बिठा पाते हैं तो उन बालकों की शिक्षा जो है निम्न प्रकार से करते हैं कि देखिए परिवार के वातावरण में सुधार होना चाहिए, इनके स्कूल के वातावरण में सुधार होना चाहिए, ठीक है। और इनके पढ़ाने के लिए जो है मनोवैज्ञानिक विधियों का प्रयोग करना चाहिए। और क्या होना चाहिए कि इनका उपचार जो है मेंटल थेरेपी द्वारा होना चाहिए, ताकि क्या हो कि ये जो जिस भी मानसिक तनाव या द्वंद्व से घिरे हुए हों तो उनका जो कन्फ्लिक्ट है वो दूर हो सके। नेक्स्ट है कि मनोवैज्ञानिक विधियों का प्रयोग होना चाहिए और इन्हें जो है वो मानसिक चिकित्सा देनी चाहिए। तो ये सारी विधियों को द्वारा विकलांग बालकों की शिक्षा और उनके उपचार प्रबंध करने के लिए अध्यापक अपना योगदान दे सकता है। तो ये थे विकलांग बालक और उनकी शैक्षिक व्यवस्था। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में, और प्लीज़ मेरे वीडियोस को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you very much.